बैनोर भाईयों इन महेनत कस्किसानों सर्मिकों कारीगरों हस्त सिल्पियों के सामने दुनिया फेल थी उन लोगों को पिक्सित छोड़ दिया गया था सता हो बस्पा हो कॉंग्रेस हो इन सरकारों की दंगा पॉल्सी के सिकारों गये थे यहां का विकास वाबित हो गया था अन दाता किसान आत्मत्या करने करे मजबूर हो गया था नाजबान प्लाइन करने के लिए मजबूर हो गया था बेटियां सुरक्सित नहीं थी ब्यापारी सुरक्सित नहीं था और जातिये खेमों में बांट करके लोगों ने सामाजिक ताने बाने को छिन भिन करने का काम किया था और दुस्पेडाम क्या हुआ कभी देश गुलाम हुआ कभी हमारे हैत्यासिक प्रिष्ट भूमी से जुड़ेवे आस्ता के केंद्र तोड़े गए कभी कावड यात्रा पे रोक लगाई गई कभी सिक्विरोधी दंगों दंगे होते हैं कही पर किसी भी प्रकार की कोई ब्यक्ति अपने आपको यानि सुड़क्षित मैसूस तो नहीं करता था और जिस सहारान पूर में सीम संभावनाती प्रकृति और मात्मा की सीम किर्पाथी कि वहाँ सिक्सा के केंद्र की रूप में कासी की तर्ज पर विक्सितों उसको मजभी उनमाद और फत्मों का सहर बना करके रग दिया गया यह है देश के खिलाब साजिस करने वालों की कर्तूत यह लोग किस परकार की कर्तूत करते थे जिसमें संभावनाती अनदाता किसानों को के माध्यम से देश को दुनिया की एक ताकत बनाने की जिन हस्त सिल्पियर कारीकरों में ताकत थी कि दुनिया का सबसे अच्छा कारीकरी दिखा करके वे भारत का नाम दुनिया के सामने करें जिन नाज़वानों के अंदर एक जज़बा था कि वहाँ जीवन के प्रतेक छेत्र में नित्रित्व दे सकते हैं जिन ब्यापारियों में ये होसला था कि दुनिया को अपने में समेट सकते हैं इन सभी को एक एक करके दरकिनार करके मजभी उनमात का केंदर सहरनपुर को बना दिया किया और बैन और भाईयों गंगो भी उससे पंचित नहीं था मुझे याद है दोहजार सोना में जब सिक विरोधी दंगे हुई थे यहां पर आपने देखानी इससे पहले क्या होता था किस प्रकार की राजटता भेलती थी जब कावण यात्रा में बैन लगता था तब तो कोई जातिवादी संगटन नहीं आता था सब के मुझ सिल्य जाते थे क्योंकि तब की सरकारे जिन गुंड और माफियाओं के ओपर संग्रक्षण देती थी जिन मजबी ताक्तों के सारे पर कारे करती थी जिन के सामने घुटना टेक करके उस समय कारे करती थी वे लोग कभी भी इस परकार की चीज़ों को स्विकार नहीं कर सकते थे और बैन और भाईयों पैड़ाम क्या रहा पैड़ाम क्या रहा जिस बेटी को अपने मापाप के संग्रक्षण में अच्छी सिक्सा प्राप्त होनी चाहिए थी बेटी तो जब साधी योग्य होती है तभी सुस्राज जाती है नहीं तो मापाप के संग्रक्षण में अच्छी पड़ा ही करती है उस बेटी को असमय होस्टल में या दूर इस्तेदार के घर में डर के मारे माबाप की भेज़ देते थे बेन और भाईयों यह इस्तिती लगाता और पैदा करने का प्रियास हुआ ब्यापारी भी है सुरक्सित था ब्यापार नहीं कर पाता था प्लैन करता था किसान को उसकी उपस का दाम नहीं मिलता था अराजक्ता का तांड़ था जब कुछ नहीं हो पाया इन लोगों से विकास का कार्या पहले से बंचल नहीं चीनी मिनों कोई बंद करके बेचना प्रारंब कर दिया यहीं तो उता था सपावस्वर कॉंग्रेस के समय और आपने पिसले दस वर्स में मोदी जी के नित्रत्व में बदलते वे नए भारत को दिखा है